Hello and welcome back to another video guys this is day 51 और आज हम लोग बहुत ही जादा थक चुक है मतलब थक चुक है मैंने जैसे कल वाले वीडियो में गोला था आप लोग को की हाँ बहुत लंबा मैच एक खिल के आया है तो फिर उसके आफटर एपक्स तो होंगी और पैर के एक-एक मसल दूख रहा है एक-एक मसल मतलब जितन इतनी देर भी खड़े रहे हैं वह सारी देर अभी याद आ रही है कि हां इतनी देर खड़े रहोगे तो ऐसा होगा और फिलिंग वगयरा में कुछ ऐसे सब मसल्स हीट हो जाते हैं ऐसे सब मसल्स यूस हो जाते हैं जो हम लोग नॉर्मल वर्काउट्स वगयरा में ने कर सक तो मैंने भी उसको यही लिखा कि भाई मेरे भी पैर की एक एक मास पेच यहां दर्थ कर रहे हैं तो क्या ही बताओ तेरे को अब ही मैं वर्काउट करने वाला हूँ और आज क्वालिफायर 2 चल रहा है नीचे मेरे को इतना इंटरस्ट नहीं है वह वाली मैच में इसलिए मैं मैं देखा भी नहीं फर्स इनिंग्स देखी 180 कुछ रन बने हैं शायद मेरे को नहीं लगता कि चेज होंगे पर इनकेस अगर चेज होगे तो हैदराबाद आजाएगी फाइनल में मुंबई के साथ नहीं हुए तो डेली आजाएगी मुंबई के साथ वह मैच शायद परसो पर आजाला मैं इतना इंटरस्टिंग नहीं है मेरे लिए तो फिर मैं नहीं देख रहा हूँ चूस कर रहा हूँ कि मैं वर्क आट करूँ चल्दी सो जाओ ताकि थोड़ा सा शीडूल टाइम पर आसके कल मैं सुबह सो गया था तो फिर रात को लेट नहीं दाई और उसके लिए मैंने जो आज सुबह लेट खुली तो वह थोड़ा गड़बर गड़बर मैं स्ट अप राइट रिमेंबर वह चीज मैं सब हुई तो आग आगे बहुत सारी चीज़े मैं सब हो रही है थोड़ा बहुत डिफरेंस ऐसे ही लाते है आपन श्यूल में और यह वह काफी लंबा डिफरेंस था क्योंकि सुबह आट बजे मैं खिन ले गया था और शाम को अल्मोस छे बजे आ था तो बहुत ज्यादा टाइम लग गया मेरे को वहां पे तो फिर बहुत सारी चीज़े ही ऐसे हो गए और वह सारी टाइम मैं फिजिकली एक्टिव था तो फिर मेरी ब और उसकी वज़े से हजार तानों के साथ मेरे को खुद को भी अच्छा नहीं लग रहा था और थोड़ा लेट उतने के बाद मेरे को हमेशा यसा ही लगता है कि थोड़ा सा डल डल मूड और ऐसा सब वह पूरा दिन कैरी करना मतलब बहुत और डल डल होते जाता है सब तो देख के भी वहला उसके बाद भी जल्दी उठने की ट्राइग करों तो यह सब है अभी मैं करहूँगा बाइसे वर्काउट और मैं आपको वर्काउट के बाद वर्काउट इस जासा वैसे जल्दी जल्दी बासे वर्काउट खतम गया अच्छा पंप हो गया बाइसा और आज से अगर गीने तो सिफ 40 और दिन बाग की है यह चालेंज कटम होने के लिए मुझे काफी नर्वस ने सोने लगी अभी ही तो क्योंकि काफी मुश्किल है होम वर्काउट से कुछ प्रिजेंट करना और ऐसा भी नहीं है कि ना मुंकिन है या कुछ पर मुश्किल तो है जब मैंने पिछला वाला नाइडी डे करा था उस वक्त मेरे को इतना रिजल्ड का था ही नहीं क्योंकि मुझे पता था कि मैं वेट ट्रेनिंग नहीं करके वेट ट्रेनिंग करूंगा तो फिर मैं ग्राफ अच्छा खासा उपर लेके जा सकता हूं तो उस चीज में मेरे को थोड़ा ज़्यादा कॉन्फिदेंस था अपने आप प पर अब ही कुछ भी नहीं है और जो एक सिंपल रिसूर्स था मेरे पास जिम वह भी नहीं है और होमवर्क और के दम पर मैं सोच तो लिया बेसिकली यह अपने आपके लिए सोचा था वैसे तो कि जो डिस्सिप्लेन और जो सारी चीज जो मेरे को पसंद है आपिसली वह वही चीज अगर मैं करना पसंद नहीं कररा हूं इन दिनों में तो फिर मेरको क्या ही चीज पसंद आई करने को कुछ भलता ही होगा जो मेरे को बिल्गुली पसंद नहीं तो मैं करूंग नहीं लिए एक ताइमपरियर के लिये है या फिर कई स्पेसिफिक बॉडी के अभी जब से थोड़ा जादा समझ आने लगा है यह सब चीज तब से ऐसा लगता है कि यह अगर दिन का पार्ट नहीं है तो फिर चीजे बहुत मुश्किल हो सकती है ऐसा नहीं है कि जो लोग exercise नहीं करते या फिर जो लोग consciously अपने बॉड़ी पर ध्यान नहीं देते वो और आप अपने बॉड़ी पर इतने टाइम से ध्यान दे रहे हो और बाद में जाके अगर आप नॉर्मल यूमन बीक मतलब जो अपने बॉड़ी पर फिजिकली इतना ध्यान नहीं देता है उस वाले रूटीन में अगर चले जाओ तब आपको चेंज इस पता चलते है कोई चारी चीजे फील होती है तो वो सब तो होता ही होता है पर आपको वो पता नहीं चलेगा जब तक आप दूसरी साइड आफ दे स्पेक्ट्रम पर नहीं हो तो अगर आपने वो चीजी नहीं देखी है कि आप उस रूटीन में रहो कि आप अपने बॉड़ी पर ध्यान दे र तो कुछ ना कुछ करके करना तो था ही तो यहीं सही और ऐसा नहीं है कि I'm not curious about what I'm going to do or what I'm going to bring out of this पर I'm nervous to be honest I'm nervous nervous इसलिए क्योंकि इससे पहले मैंने यह चीज़ करी हुई है 90 day challenge और इससे पहले मेरे को अच्छा खासा result आया हुआ है बहुत appreciation मिला हुआ है तो कही नहीं मेर करूँगा तो मैं satisfy रहुँगा या फिर ऐसा वह अभी अभी इस challenge को उस challenge से compare करना तो खेर 9 साफी होईगी पर फिर भी कुछ expectations तो है मेरे को अपने आप से और वही fulfill करने की कोशिश करूँगा मैं अगले 40 दिन और तो अगर आपको मेरी यह वाली journey follow करने तो red color का बटन दब दबा दो मेरे चैनल को subscribe कर दो bell notification दबा दो ताकि आपको सारी वीडियो की notification सबसे पहले मिल जाए और आप लोग को पता चल जाए कि आज मैं क्या कर रहा हूं क्या चीज की बात कर रहा हूं यह था आइसका वीडियो guys I'll see you tomorrow until then peace out